मेरा मन नहीं है कि मैं लोगसभा चुनाव लड़ू यदि पार्टी का आदेश आएगा तो मैं भोपाल से क्या राखोगर से भी चुनाव लड़ जाऊँगा यह बाद प्रदेश के पूर्व मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चौहान ने लोगसभा प्रत्याक्षी कॉंग्रिस से दिगवजय सिंग के सामने चुनाव लड़ने की बात पर कही है देखें एंपी न्यूस की इस खास रिपोर्ट में लोगसभा चुनाव 2019 के मद्धिनजर देश के सियासी गलियारों में सरगर्मिया चरम पर है इसी कड़ी में मध्युप्रदेश के पूर्व सीम और भाजपा के राश्योपाद ध्यक्ष शिवराज सिंग चौहान ने बड़ा बयान दिया है भुपाल सीथ से चुनाव लड़ने की अटकलों को लेकर शिवराज सिंग ने कहा कि मेरा व्यक्तिकत मन नहीं है मैं अभी विधायक हूँ लेकिन अगर पाटी चाहती है कि मुझे चुनाव लड़ना चाहिए तो आदेश का पालन किया जाएगा फिर तो भुपाल क्या रागोगड़ से भी लड़ जाओंगा शिवरा सिंग ने ये बात भिंद में कारिक्रम के दौरान मीडिया से रूबरू होकर कही गौर तलब है कि लंबे समय से भाजपा की कबजे में भुपाल लोगसबर सीट पर कॉंग्रिस ने पूर्व मुक्य मंतरी दिखवज़ सिंग को उमीदवार बनाया है उनकी उमीदवारी को लेकर भी अटकले लगाई जा रही थी लेकिन अंततह पार्टी ने उन्हें उमीदवार बनाया देखवज़े सिंग इस बात का दावा कर रहे हैं कि वे लोगसबर चनाव 2019 में भुपाल सीट से कॉंग्रिस को जीत दिलाएंगे अब भाज़पा की और से शिवराज सिंग को उमीदवार बनाया जाएगा ऐसी अटकले लगाई जा रही है देखना यह होगा कि क्या भाज़पा शिवराज को भुपाल से मैदान में उतारेगी या नहीं प्यूर रिपोर्ट, MP News, भिंड